हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल Octopus Classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग 9 जनवरी का current affairs करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज का पहला क्वेश्चन है, कौन कौन गैर बैंकिंग वित्त company N B F C N B F C I I F L I I F L finance के पहले ब्रांड बन गए हैं? तो रोहित शर्मा बन गए हैं। दूसरा क्वेश्चन है, कौन सा देश 2022 2022 AFC महिला एशियन कप की मेजबानी करेगा? तो वो कौन सा देश करेगा? हमारा भारत करेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा फुटबॉल फुटबॉल नहीं, लिस्ट हमारा खेल से संबंधित क्वेश्चन है। 2022 फीफ 2022 फीफा मेंस वर्ल्ड कप का 22वां एडिशन कौन सा देश करेगा? कतर देश करेगा। 2026 फीफा मेंस वर्ल्ड कप का 23वां एडिशन कौन सा देश करेगा? तो कनाडा करेगा। 2021 FIFA under 20 men's world cup का आयोजन कौन सा देश करेगा? तो इंडोनेशिया करेगा। 2022 FIFA under 20 women's world cup की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो पनामा का पनामा का कोस्टा रिका देश करेगा। 2021 FIFA under 17 men's world cup का आयोजन कौन सा देश करेगा? तो पेरू देश करेगा। 2020 FIFA under 17 women's world cup का आयोजन कौन सा देश करेगा? तो हमारा भारत करेगा। 2020 फीफा वर्ल्ड कप, दो हज़ार फी सॉरी 2020 फीफा क्लब वर्ल्ड कप का आयोजन कतर देश करेगा। दो हज़ार इक्कीस फीफा क्लब वर्ल्ड कप का आयोजन चाइना देश करेगा। 2020 फीफा 2020 फीफा फस्टल वर्ल्ड कप का आयोजन कौन सा देश करेगा? तो हमारा लिथुआनिया करेगा। और ये जो आपको यहाँ दिख रहा है कि 2020 के बगल में यहाँ पे 2022 2021 जो ब्रैकेट में किए हैं, यानी इनका आयोजन 2020 में होना, होने वाला था, जो कि कोरोना वायरस के वजह से ये 2021 में होगा। ये भी जो आपका है ना 2020 FIFA under 70 women's world cup का आयोजन 2021 में होगा कोरोना वायरस के वजह से। और 2020 का फीफा फस्टल वर्ल्ड कप का आयोजन भी 2021 में होगा कोरोना वायरस के वजह से। तीसरा क्वेश्चन है, किसको विकास और शांति के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ UNADP का सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है? तो किन्हें नियुक्त किया गया है? तो नेत्रा को नियुक्त किया गया है, जो तेरह वर्ष की, जो तेरह वर्ष की लड़की है और ये तमिलनाडु के मदुरई जिले में रहती है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है? तो सात जून को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा दिवस है, विश्व दूध दिवस कब मनाया जाता है? एक जून को। राष्ट्रीय दूध दिवस मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को। वैश्विक अभिभावक दिवस एक जून। तेलंगाना गठन दिवस दो जून को मनाया जाता है। विश्व साइकिल दिवस तीस, तीन जून को मनाया जाता है। मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार जून को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। अवैध, अनियंत्रित और अनियमित मत्स्य पालन के खिलाफ लड़ाई के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का जो विषय इस बार जो मनाया गया था, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का थीम क्या था? तो food safety everyone's business. Question number छः, केंद्र ने मातृ मृत्यु दर महिलाओं के स्वास्थ्य की जांच के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है। तो इस टास्क फोर्स के गठन का अध्यक्ष कौन है? तो जया जेटली हैं। क्वेश्चन नंबर सात, हमजा कोयना, हमजा कोया किस खेल से संबंधित है? हमजा कोया फुटबॉल खेल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर आठ, विश्व चैंपियनशिप का स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले अमेरिकी पुरुष, अमेरिकी पुरुष जो कि जिम्नास्ट थे, उनका हाल ही में निधन हो गया है, तो वे कौन है? कर्ट थॉमस हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, किस बैंक ने समर ट्रीट अभियान की शुरुआत किया है? तो किस बैंक ने किया है? H D F C bank ने किया है। क्वेश्चन नंबर दस, किसने अंतरिक्ष स्थिति संबंधी जागरूकता और खगोल भौतिकी के भौतिकी में सहयोग के लिए Aryabhatta research institute of observational science A R I E S Nainital के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किसने किए हैं? इसरो, इसरो अंतरिक्ष एजेंसी ने किए हैं। नेक्स्ट हमारा हिमाचल प्रदेश से कुछ फैक्ट हैं जो कि current affairs है। लोसार उत्सव हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में मनाया गया। पारंपरिक फगली त्योहार हिमाचल प्रदेश में मनाया गया। भारत सरकार और विश्व बैंक ने हिमाचल प्रदेश में जल प्रबंध प्रथाओं में सुधार के लिए 80 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने राज्य की पुलिस के लिए पुलिस स्टेशन आगंतुक सर्वेक्षण प्रणाली और ई नाइट बीट चेंजिंग प्रणाली की शुरुआत की है। नेक्स्ट हमारा अरुणाचल प्रदेश, सॉरी हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने राज्य में एक्टिव केस फाइंडिंग अभियान की शुरुआत की है। हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने बीमार लोगों को मुक्त मुक्त सॉरी मुफ्त ऑनलाइन चिकित्सा परामर्श के लिए ई संजीवनी ओडीपी शुरू की है। नेक्स्ट हमारा विश्व बैंक ने हिमाचल प्रदेश राज्य सड़क परिवर्तन परियोजना के लिए बेरासी मिलियन अमेरिकी डॉलर पाँच हजार सॉरी पाँच सौ पाँच सौ पचासी करोड़ रुपए को मंजूरी दी है। नेक्स्ट हमारा राजस्थान के मुख्यमंत्री, यही है राजस्थान के मुख्यमंत्री। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से राज्य कौशल पोर्टल और ऑनलाइन श्रम रोजगार एक्सचेंज का शुरुआत किया है, शुभारंभ किया है। तो यहाँ पे आपके हैं, यहाँ पे जो राजस्थान के मुख्यमंत्री हो गए अशोक गहलोत और राजस्थान के गवर्नर कौन हो गए हैं, तो कालराज मिश्रा हो गए हैं। राजस्थान राजस्थान के गवर्नर कौन है, तो कालराज मिश्रा हैं। Mahi Banswal Banswara atomic power plant कहाँ है, तो वो राजस्थान राजस्थान राज्य में है। बीसालपुर बीसालपुर डैम राजस्थान के बनास नदी पर बना है। पिकोला पिकोला लेक, लेक यानी क्या, लेक यानी झील, लेक यानी झील। पिकोला झील जो है वो प्राकृतिक फ्रेश वाटर का झील है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने स्ट्रीट वेंडर पंजीकरण पोर्टल और मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना शुरू की है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा मध्य प्रदेश में कौन-कौन सी योजना शुरू की गई है, वो वो योजना है। पहला, मुख्यमंत्री कर्मचारी स्वास्थ्य बीमा योजना, दूसरा जीवन शक्ति योजना, तीसरा जीवन अमृत योजना, चौथा एफ आई आर आपके द्वारा योजना, तीसरा ती, पांचवा पांचवा संबल योजना, छठा मुख्यमंत्री कोविड उन्नीस योद्धा कल्याण योजना और सातवां हमारा चरण पादुका योजना। ये सब हमारी योजना जो वो मध्य प्रदेश के योजना है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा भारत और डेनमार्क ने ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो डेनमार्क का कैपिटल कोपेनहेगन, डेनमार्क की करेंसी क्रोन है। सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान छिहत्तरवां छिहत्तरवां है और टॉप्ड बाय यानी उच्चतम सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर डेनमार्क है। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स CPI 2019 में भारत का स्थान अस्सीवां है और सबसे उच्चतम शीर्ष स्थान पर डेनमार्क और न्यूजीलैंड है। नेक्स्ट, विश्व महासागर दिवस 8 जून को मनाया जाता है और मनाया गया था।
नेक्स्ट, विश्व बैंक ने विकासात्मक कार्य और कोविड कोविड की स्थिति से निपटने के लिए पश्चिम बंगाल सरकार को 1950 करोड़ रुपए का ऋण दिया है। नेक्स्ट, मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने मणिपुर मणिपुर के कैपिटल इम्फाल में प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया है। मणिपुर की राजधानी यानी कैपिटल इम्फाल। मणिपुर के गवर्नर मन, मणिपुर के गवर्नर कौन है? तो नाजमा हेपतुल्ला। मणिपुर के प्रमुख फेस्टिवल है लुई नागिनी या आ, या सिरु सिरुई लिया सिरुलिया फेस्टिवल है। नेक्स्ट, न्यूजीलैंड कोविड उन्नीस मुक्त हो गया है। न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर जसिंडा जसिंडा अर्डेन है और न्यूजीलैंड का कैपिटल विलिंडन विलिंग विलिंगटन है। न्यूजीलैंड की कैपिटल विलिंगटन है और करेंसी डॉलर है। नेक्स्ट, कन्नड़ अभिनेता चिरंजीवी सरजा का हाल ही में निधन हो गया और ये कितने वर्ष के थे? तो उनचालीस वर्ष के थे। नेक्स्ट, भारतीय वायुसेना ने पृथक परिवहन अर्पित के लिए एक एयरबोर्न रेस्क्यू पॉड का डिजाइन, विकास और निर्माण किया है। Air in Indian Indian air force Indian air force के chief of the air staff कौन है? तो air chief marshal R K Bhadauria हैं और एयर फोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट, जावेद अख्तर रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। कवि, गीतकार और लेखक जावेद अख्तर महत्वपूर्ण सोच के लिए 2020 के लिए प्रतिष्ठित रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं, जिन्होंने धार्मिक प्रगति को आगे बढ़ाया है, मानव प्रगति और मानवतावादी मूल्यों को आगे बढ़ाया है। नेक्स्ट, ओडिशा सरकार विशेष रूप से आदिवासी आदिवासी छात्रों के लिए केओन केओनझाड़, सुंदरगढ़, मयूरभंज जैसे आदिवासी बहुल जिलों में तीन मेगा शैक्षिक परिसरों की स्थापना करेगी। नेक्स्ट, बहुत सारे जो योजना है वो ओडिशा राज्य में कौन-कौन सी योजना है? पहला कलिका योजना, पीठा योजना, अमा घरे एलईडी योजना, सुनेत्र योजना, अबाधा योजना, ई सर्टिफिकेट परियोजना, जल साथी कार्यक्रम, जगा मिशन, मो जीवन, मो प्रतिभा, मो सरकार, मो परिवार और लास्ट हमारा मो कॉलेज प्रोग्राम है। तो ये सभी जो योजना या परियोजना या प्रोग्राम ये सभी जो है ओडिशा राज्य के हैं।
जितेंद्र सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर और लद्दाख के लिए केंद्र प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट की 18वीं खंडपीठ का उद्घाटन किया है। कैट का फुल फॉर्म क्या है? Central administrative tribunal. नेक्स्ट, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अनुसार 2019 से 20 के लिए सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह पिछले वर्ष के बारह पॉइंट संतानवे लाख करोड़ रुपए के मुताबिक लगभग पाँच परसेंट घटकर बारह पॉइंट तैंतीस लाख करोड़ रुपए रह गया है। नेक्स्ट, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सी बी आई सी ने बंगलुरु और चेन्नई में अपने प्रमुख कार्यक्रम तुरंत कस्टम का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा जो अभी जो मैंने आपको बताया था तुरंत कस्टम योजना से संबंधित कुछ फैक्ट हैं। वित्त मंत्रालय के Central Board of Indirect Tax and Custom के तुरंत कस्टम योजना शुरू की है। तुरंत कस्टम योजना के तहत इंपोर्ट्स के सामान का clearance faceless, contact contactless, paperless होगा। दिसंबर तक ये पूरे देश के port, airport, inland container depot में शुरू हो जाएगा। तुरंत कस्टम के जरिए तुरंत कस्टम के जरिए इम्पोर्टेड सामान अगर चेन्नई में आया है तो उनका क्लियरेंस बेंगलुरु में बैठा हुआ ऑफिसर दे सकता है, और इसी तरह अगर बंगलुरु में कोई सामान आया है तो उसका क्लियरेंस चेन्नई में बैठा हुआ ऑफिसर दे सकता है। ई सच ई संचित ई संचित प्लेटफॉर्म के जरिए इम्पोर्टर्स अपने सारे डॉक्यूमेंट पोर्टल पर अपलोड करेंगे और इम्पोर्टर्स के कस्टम ऑफिसर के बीच में सारे कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यम I C E G A T E से होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस लाल बटन को दबाना ना भूलें। Thank you.